नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल ulta chasma में। लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम विश्लेषण विद वानखड़े। जॉन्सबर्ग में, साउथ अफ्रीका में प्रधानमंत्री गए, प्रधानमंत्री के साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ, खंडन प्रतिखंडन ये सब चल रहा है। लेकिन एक बात फिर सामने आई कि चीन के राष्ट्रपति क्या प्रधानमंत्री जी से बात करेंगे, क्या ये दोनों आपस में बात करेंगे? पहले भी कहा था कि 24 तारीख को 3 मीटिंग होनी थी, 5 मीटिंग होनी थी, 3 के नाम आ गए, 2 अभी तक तय नहीं हुए, तो शायद हो सकता है। फिर Xi Jinping से प्रधानमंत्री narendra modi की अनौपचारिक बात हुई, ये खबर आई। बात हुई कि प्रधानमंत्री जी ने खासकर लद्दाख क्षेत्र में जो चीन और भारत सीमा का विवाद है उसको लेके डी एस्केलेशन ऑफ फोर्सेस, मतलब सैन्य की तादाद कम करने के लिए बात की। china के प्रवक्ता ने कहा कि हमारे राष्ट्राध्यक्ष Xi Jinping ने ये बात प्रधानमंत्री narendra modi जी से की कि शांति और अच्छे संबंध ही विकास के तरफ देश को ले जा सकते हैं। हम चाहते कि शांति बनाए रखे और हमारे संबंध ठीक हो। इसके आगे कोई बात बढ़ती दिखाई नहीं दी। बेहतर रिश्ते के लिए जोर देते हुए उन्होंने कहा कि शांति विकास के लिए, शांति और विकास के लिए अच्छे संबंधों का होना जरूरी है और हम अपेक्षा रखते हैं कि भारत और चीन के संबंध अच्छे हो। Modi जी ने कहा कि ये एलएसी पर तनाव का मुद्दा है, लद्दाख में सैन्य की तैनाती कम की जाए। ये बात हुई, ऐसे दोनों विदेश मंत्रालय चीन का और भारत का कहता है। लेकिन एक बात, इस बातचीत पे विश्वास कितना है, ये बात इतने बड़े अविश्वास की हो गई है क्योंकि चीन विदेशी प्रवक्ता ने यह भी बताया कि भारत की अनुशंसा पे, भारत की रिक्वेस्ट पे china के राष्ट्रपति Xi Jinping भारत के प्रधानमंत्री narendra modi से मिले। जैसे ही वक्तव्य china के विदेश मंत्रालय से आया, भारत के विदेश मंत्रालय ने इसका विरोध करते हुए कहा की मिलने की गुंज-, गुजारिश भारत ने नहीं की थी। चीन कई महीनों से बायलैटरल मीटिंग के लिए गुजारिश कर रहा था और चीन की इस गुजारिश को देखते हुए भारत के प्रधानमंत्री narendra modi जी ने उस गुजारिश को मानते हुए china के राष्ट्रपति Xi Jinping से मुलाकात की। अभी तक ये पता नहीं पड़ पा, पड़ पा रहा है कि कौन किसको मिलना चाहता था, भारत मिलना चाहता था या चीन मिलना चाहता था। भारत मिलने के कई कारण हैं, क्योंकि भारत का जो 65 पॉइंट्स है पेट्रोलिंग के, उसमें से 26 पॉइंट पे तो भारत को पेट्रोलियम तो मुझे पेट्रोलिंग मना किया है। जो 2020 के पहले की जो स्थिति थी, अप्रैल 2020 के पहले की, उस स्थिति से हम अब 26 पॉइंट पर तक तो पेट्रोलिंग के लिए भी नहीं जा सकते। ये china की दादागिरी है। लद्दाख क्षेत्र में गोचर की जमीन नो मैंस लैंड में चली गई और नो मैंस लैंड china ने हड़प ली। यह आरोप वहां के सांसद ने भी लगाया। कितना भी अपोज करो, लेकिन चीन लगातार बॉर्डर पे अपने सैनिक भी बढ़ा रहा है, अपने रोड भी बना रहा है, पुल भी बना रहा है, एयरपोर्ट भी बना रहा है और लगातार अपनी प्रेजेंस वहां बढ़ा रहा है। हर जगह जहां जहां चीन और भारत की बॉर्डर है, खासकर लद्दाख हो गए, फिर बीच में मिडिल सेक्टर में हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड है, और फिर नॉर्थ ईस्ट का एक पोर्शन है जहां एक करीब करीब 1500 किलोमीटर का बॉर्डर है। लद्दाख में 1300 किलोमीटर का बॉर्डर है, पाँच साढ़े पाँच सौ किलोमीटर का बॉर्डर मिडल में है। हमारी तकलीफ पूर्व और पश्चिम दोनों तरफ से है। पश्चिम में लद्दाख में जमीन कब्जा कर ली है और पूर्व में पेट्रोलिंग पॉइंट पे ब्लॉक किया है। भारत क्या सैन्य पूरी ताकत के साथ लगा हुआ है, लेकिन इस मीटिंग में क्या अप्रैल 2020 की स्थिति पे भारत कब पहुंचेगा, पूरा देश सवाल ये पूछ रहा है। भारत के प्रधानमंत्री उनसे कितनी बार मिलते, कितनी बार झुला झुलाते, क्या करते, ये मायने नहीं रखते। दो हज़ार अप्रैल 2020 में जो स्थिति थी भारत के सैन्य की, जो अधिकार हमारे पास थे, जो जमीन जहां पे हम पेट्रोलिंग कर सकते थे, वो हमारे पास है या नहीं है, इसका जवाब सरकार देने को क्यों भाग रही है, सवाल ये है।
जब चीनी घुसपैठ हो रही थी तब भी सरकार लगातार इस बात को पूरी ताकत के साथ कह रही थी कि चीनी घुसपैठ हो ही नहीं रही। फिर बात हुई जब शहादत हुई बीस जवानों की गलवान घाटी में, तब हुई कि हाँ कुछ हुआ है। लेकिन बात हुई उन्होंने हमारे 20 मारे तो हमने उनको 45 मारे। ये आईपीएल के मैच का स्कोर नहीं था। चीन में कितने मरते हैं इससे भारत को फर्क नहीं पड़ता, लेकिन भारत की सीमा से एक भी ताबूत गांव लौटता है तो पूरा देश गमगीन हो जाता है। देश की आंखों में पानी आता है कि आज फिर एक बेटा मेरा शहीद हुआ। लेकिन तब भी सरकार ने नहीं बताया कि एक्चुअल पोजीशन क्या है। बड़े-बड़े मेजर जनरल, जनरल के लेवल के 19 मीटिंगें हो चुकी है, लेकिन हर मीटिंग के बाद यही बताया जाता है कि सकारात्मक बात हुई, लेकिन उसका नतीजा कुछ नहीं। पिछली मीटिंग में भी ये बोला गया था कि हमने तय कर लिया है कि हम सैन्य की तादाद कम करेंगे, लेकिन अप्रूवल के बगैर नहीं। अब ऊपर का अप्रूवल कब आएगा पता नहीं। चीन के राष्ट्रपति भारत से मिलेंगे, भारत के प्रधानमंत्री से मिलेंगे तो जरूर कुछ बात होगी। ये बात बार-बार हम कहते हैं, हम मीडिया कहता है, देश सोचता है, लेकिन जिसके मीटिंग पे ही बवाल हो कि पहले आप, पहले आप, इसे में झगड़ा हो कि आपने बुलाया या हमने बुलाया, आप मिलना चाहते या हम मिलना चाहते हैं, इसी को लेके जब तलवारें खींच चुकी है दोनों विदेश मंत्रालयों में, तो फिर ऐसे अनौपचारिक भी हो तो उन चर्चा का मायना क्या होगा। एक तरफ हम चीन के वस्तुओं का बहिष्कार की बात करते हैं और चीन के साथ हमारा व्यापार लगातार बढ़ा ही हुआ है। कुल मिलाकर चीन को लेकर जो एक अविश्वसनीय वातावरण तैयार हुआ है देश में, एक कंफ्यूजन फैलाया जा रहा है, इसलिए कि सरकार अभी भी खुल के ये नहीं बता रही है कि भारत और चीन के बॉर्डर पे क्या हो रहा है। आज मुझे लगा कि ये क्लासरूम में छोटे जो तीसरी चौथी क्लास के बच्चे जो लड़ते हैं आपस में, वैसे दो मंत्रालय, विदेश मंत्रालय लड़ रहे हैं कि नहीं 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 नहीं, आपने बुलाया था, आप मीटिंग चाहते थे इसलिए हमारे प्रधानमंत्री बोले। वो कहते थे नहीं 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 नहीं, आपके प्रधानमंत्री मिलना चाहते थे इसलिए हमारे राष्ट्रपति मिले।
जब इतना छिछोरापन एक अनौपचारिक बातचीत में हो तो इन समस्या का हल कब निकलेगा? या ये शत्रु ऐसा ही भारत को आंखें दिखाते रहेगा और हम ऐसे ही औपचारिक अनौपचारिक बातचीत में उलझे रहेंगे। आज का बायलैटरल जो बात हुई, अनौपचारिक बातचीत हुई ब्रिक्स जोहान्सबर्ग में, गोदी मीडिया ने तो उसको बहुत बड़ी भारत की जीत बताई, लेकिन वस्तुस्थिति क्या है ये आपके सामने लाने का प्रयास किया, उसका विश्लेषण किया। आज इतना ही, फिर आता हूं आपके सामने किसी विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, देखते रहिएगा चैनल ulta chasma.